तो चलिए दोस्तों, आज मैं बनाऊँगी बैंगन आलू की सब्ज़ी और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेस्टी। आप एक बार ये रेसिपी बना लेंगे ना तो बार बार बनाने का मन करेगा और जो भी बैंगन नहीं खाते होंगे ना वो भी खाने लगेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं पाँच छः छः बैंगन हैं, जो लंबे वाले नहीं आते वो मैंने लिए हैं। तो बैंगन को मैंने लंबाई से काटूँगी तो बैंगन को मैं देख लेती हूँ कीड़े तो नहीं है। तो मैंने लंबाई से काटा और काट करके अब मैं इसके बैंगन को तीन तीन टुकड़ों में कर लेती हूँ। तो बैंगन को मैं पानी में काट काट के डालूँगी जिसमें कि बैंगन हमारे काले ना हों। तो यहाँ पर मैंने बैंगन को काट लिया, बैंगन को रख देते हैं साइड और यहाँ पर मैंने पाँच छः सात आलू लिए हैं और आलू भी मैं लंबाई में काटूँगी और आलू काट करके रख देती हूँ साइड पे पानी में डाल के। और यहाँ पर मैंने दो प्याज बड़े साइज़ के काटे हैं, दो तीन कलियाँ लहसुन की हैं, चार से पाँच हरी मिर्च है, दो टमाटर हैं। इधर मैं रख देती हूँ गैस पे कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने बड़ा एक चम्मच तेल डाला है। आप लोग सोच रहे होंगे इतना तेल तो यहाँ पर हमारे यहाँ गेस्ट आए हैं तो इसलिए मुझे काफ़ी सब्ज़ी बनाना है तो इसलिए मैंने काफ़ी तेल डाला है। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ जीरा और जीरा अच्छे से चटक गया तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ लहसुन जो मैंने काट करके रखा है और साथ ही में मैं डाल देती हूँ प्याज और प्याज डाल के अच्छे से फ्राई करते हैं। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ हरी मिर्च तो यहाँ पर ये मैं सभी चीज़ें अच्छे से दो से तीन मिनट तक इनको फ्राई कर लेते हैं। तो दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे इनको ब्राउन होने तक। तो दोस्तों हमारे यहाँ गेस्ट आए हैं, इसलिए मैंने काफ़ी सब्ज़ी काटी थी, इसीलिए सब चीज़ें काफ़ी पड़ेंगी तो इसीलिए मैंने दो साइज़, बड़े साइज़ के प्याज काटे थे। तो यहाँ पर हमारा ब्राउन हो चुका है हल्का सा तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ जो मैंने दो टमाटर काटे थे ना, वो भी मैं डाल देती हूँ। और डाल करके अब मैं डाल देती हूँ इसमें नमक। तो यहाँ पर नमक डाल देती हूँ इसलिए कि जिसमें कि हमारे टमाटर है ना अच्छे से गल जाएँ। तो यहाँ पर मैं ले लेती हूँ स्वाद अनुसार नमक और नमक डाल करके अच्छे से सभी मसाले डाल देते हैं। तो यहीं पर मैं ले लेती हूँ गरम मसाला। तो यहाँ पर मैंने आधी चम्मच गरम मसाला लिया है और यहाँ पर मैंने एक चम्मच यहीं पर मैं डाल देती हूँ हल्दी और यहाँ पर मैंने आधी चम्मच लिया है लाल मिर्च और एक भरकर चम्मच लिया मैंने धनिया। और ये मसाले अच्छे से मिक्स करते हैं और मिक्स करके बढ़िया से पका के इनको रेडी करते हैं। और ये मैं पकाऊँगी कम से कम पाँच से सात मिनट पकाऊँगी धीमी आँच में, जिसमें कि हमारे जो टमाटर है ना अच्छे से गल जाए, हमारे टमाटर एकदम बढ़िया से गल जाए, जिसमें कि हमारे यहाँ बच्चे जो हैं वो बिल्कुल खा लें। तो यहाँ पर टमाटर पाँच से सात मिनट पका लिए हैं और आप देख सकते हैं टमाटर एकदम बढ़िया से गल गए हैं। तो यहीं पे मैंने आलू को पानी से निकाल लिया है और ये मैं आलू डाल देती हूँ। आलू को कम से कम पाँच छः मिनट तक इसमें भी भूंजूँगी, जिसमें कि आलू अच्छे से हमारे भुन जाएँ। और यहाँ पर सभी मसालों में अच्छे से मिक्स करते हैं और गैस को मैं तेज़ करके अब मिक्स करी हूँ, जिसमें कि आलू भी अच्छे से फ्राई हो जाए।
तो यहीं पे अब मैं बैंगन को भी निकाल लेती हूँ पानी से, जिस बैंगन मैंने इसलिए पानी में डाले जिसमें कि हमारे बैंगन काले ना हों। और याद रखिएगा, जब आपको सब्ज़ी बनाना हो तभी आप निकालिएगा। तो यहाँ पर मैंने पानी से निकाल लिए बैंगन और आप देख सकते हैं हमारे बैंगन काले नहीं हुए हैं। तो यहीं पर मैं बैंगन डाल देती हूँ और अच्छे से सभी चीज़ें मिक्स कर लेते हैं और इनको भी बैंगन के साथ में पाँच से सात मिनट तक आलू और बैंगन को फ्राई कर लेते हैं तेज़ आँच पे। तो यहाँ पर मैंने गैस को तेज़ किया है और ये मैं फ्राई करती रहूँगी और यहाँ पर फ्राई करते हुए रख देती हूँ, थोड़ा देर फ्राई होने देते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लग रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कर देना। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली है आधी कटोरी पानी और आधी कटोरी पानी लेकर के मैंने डाल दिया और पानी मैंने गर्म ही डाला है, हल्का सा गुनगुना था पानी मैंने डाला है जो। और अब मैं चला करके अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और मिक्स करके अब मैं बंद कर देती हूँ। इसमें टाइम लगेगा हमारा पंद्रह से पंद्रह मिनट लग जाएगा हमारी सब्ज़ी पकने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी एकदम बढ़िया से पक करके रेडी हो गई है। तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ हरी धनिया और हरी धनिया डाल करके मिक्स कर लेते हैं और सब्ज़ी हमारी में बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो दोस्तों ये रेसिपी एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और हमारी रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करना। हर दिन मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.